शाम का वक्त था, मन में शान्ती थी, इसलिए सासुमा शार्दा और ससुर्जी प्रशाद दोनों ही हरे हरे खेतों के बीच से होकर मा देवी दुर्गा के मंदिर में जाते हैं, वहां दोनों जाकर बैट कर प्रार्थना करें और चारों तरफ देखने लगे, तभी उन्होंने शायद बच्रा बहुत भूका था, इसलिए मजे से घास खाने लगा, गाय बच्रे को प्यार से चाटने लगी, देखकर दोनों के आखों से आसुछलग पड़े, इस बेजुबान गाय का भी एक बच्रा जो उससे पैदा लिया है, जब उससे चोट लगती है, तो मा को भी तकलीव होती है, मातरित्व दिखाकर वो मूँ से घास ले आती है, बच्रे को खाने देती है, आधर कोड़े चाटे चाटे बॉले आमी आजी चीनता को रिशना, अपने बच्चे को वो हिम्मत देती है, हाँ शार्दा, एक तो हम इंसानों के पैदा लिया, उपर से हमारा एक बेटा हुआ, रमेश जिसकी तीन-तीन बेटिया है, जिम्मेदारी नहीं उठा पाया, इसलिए अपने पत्नी को अपने बच्चो को छोड़के चला गया, सारे रिश्टे नाते तोड़के वो भाग गया, सोचो अनपना नामिका, कैसे अपने तीन-तीन बच्चो को भाल पोस के बढ़ा करेगी, मुझे भी कुछ समझ ने आ रहा है शारदा, इस तरह वो अपने बेटे को कोसने लगते हैं, जिसने सारे रिश्टे नाते तोड़ दिये, उन्हें बहुत बुरा लग रा था अपनी बहु पे और उनके तीन-तीन बच्चो पे, जो जीने के लिए आ आप मेरे पती बने, तब आपको किसी तरह का कोई डर भै नहीं हुआ, जब आपको तीन-तीन करन्या संतान हुई, आप दर के मारे हम सब को छोड़ के चले गएं। वो इस तरह पूछी रही थी, तभी शार्दा और प्रशाद मकई लेके घर आते हैं। शार्दा अनामिका के पास जाती है। मैं समझ सकती हूँ, पती के बिना जिन्दगी कैसी होती है, पर मेरा बेटा ही है जो भाग गया, ऐसी सरल बहु आज भूके मर रही है, ये ठीक नहीं हो रहा है। अब मैं क्या करो माजे, मैं तो पड़ी लिगी भी नहीं हूँ, घर का काम काच करकी ही पड़ी हूई हूँ, यहाँ पे आने के बाद भी है क्या है, अब मैं अपने बच्चों की भूक कैसे मिटाओं आप भी बताइए। बहु, तुम्हें खाना पकाने आता है ना, अब खाना पकाना शुरू करो, तुम शहर चले जाओ और जाके सबसे पूछो, किसी को अगर रसोईया की जरुवत है, तो वहां तुम काम कर लो। काम करने लगी, फिर अपनी तीन-तीन बेटिया और ससुराल वालों के साथ खुशी-खुशी रहने लगी, एक दिन जब अनामिका अपने तीन बच्चियों को लेकर बाजार से घर लोट रही थी, तभी उसके सामने आके एक बड़ी सी गाड़ी रुकती है, अनामिका और त उसकी बाते सुनकर शशी, तारा और मौनी तीनो गाड़ी को देखकर उतसाहित हो गई, वो तीनो गाड़ी में बैटने के लिए जित करने लगी, अब कोई चारा नहीं था इसलिए अनामिका बच्चियों को लेकर गाड़ी में बैट जाती है, गाड़ी चलने लगी, गाड अनामिका, शशी, तारा मौनी सभी गाड़ी से उतर के घर के अंदर जाती है, घर बहुत महंगा था, अच्छा सोफा रखावा था, बच्चे सोफे पे चड़के मस्ती करने लगे, मेगना के पती अरविंद दूसरे कमरे में लापटॉप में कुछ काम कर रहे थे, शशी, तारा मौनी जोर-जोर से हला मचा रहे थे, वो सुनकर अरविंद कमरे से बहा निकलाते हैं, बच्चे हला मत करो, मैं काम कर रहा हूँ, इतना कहकर वो अंदर चले जाते हैं, मेगना अनामिका बच्चों को खाने के लिए डानिंग टेबिल पर बुलाती है, पूरा कर पाने की वज़े से अरविंद गुस्सा होकर अपने कमरे से डानिंग टेबिल के पास आते हैं, बच्चे ये सब क्या हो रहा है, मैं कह रहा हूँ ना कि हला मत करो, आज से पहले कभी खाना नहीं खाया क्या, इसलिए मैं नहीं चाता हूँ कि कोई गरीब यहाँ पर आए फिर वो खाना खाते बच्चों को धक्का देकर घर से बहा निकाल देता है, बच्चे रोने लगे, जैसी दुखी होकर अनामी का घर से बहार आई, अरविंद पीछे से दर्वाजा बंद कर देते हैं, फिर उसी रात, मा, हमारी किच्चा है पूरी करेंगी आप, वो क्या है बच्चा, क्या आप कभी अमीरों वाला खाना खिला सकती हैं, हाँ मा, आंटी के घर पे जाने के बाद वहाँ पे स्वादिश्ट बोजन खाके, हमें बड़ा अच्चा लगा, हम भी चाते हैं वैसी खाना, क्या आप सकती हैं, ये कहकर वो तीनों बच्चे जिस तरह से दुखी हुए, ये अनामिका से सहन नहीं किया गया, फिर तो तिन दिन निकल गए, एक दिन जब बच्चे स्कूल गए वे थे, अनामिका अपनी सासुमा की मदद से तरह तरह के पकवान बनाती है, और साथ ही स्वादिश चिकन बिर्यानी भी बनाती है, सिर्फ उत्ता ही नहीं, फिश, एग, मटन इस तरह के तरह तरह के पकवान थे, फिर शशी, तारा और मौनी स्कूल से लोट आती है, उन्हें पकवानों के सोगंद आने लगते हैं, बच्चे, अब तुम लोगों की इच्चा पूरी होने वा शशी, तरह, मौनी, तरह, तरह के पकवानों को बहुती मज़े से खाते हैं, और बहुत खुश हो जाती हैं, बच्चों ने जिस तरह से आनंद लेकर भोजन खाया, ये देखकर अनामिका बहुत खुश हुई, मानों की ऐसा लगा हो कि सारी मेहनत उसके आखिर का रंग ले आज यहीं तक नई कहानी लेकर जल्द हाजिर होंगे, नमस्कार हाथ में घंटी लेकर गुस्से से अनामिका के बिस्तर के पास आकर खड़ी हो जाती है, धेड़ सारे पूजा पाट के बाद एक बेटी हुई, मेरी सास और पती कहते थे कि ये हमारी घर की लक्षमी है, और इस बहारे इतना प्यार दुलार किया कि देखो अभी तक सो रही ह देखो मैं कैसे सबक सिखाती हूँ, रुको, इस तरह से गुस्से से वो अनामिका के कान के सामने आकर घंटी बजाने लगती है, घंटी की अवाज सुनकी अनामिका हर बढ़ा के जग जाती है, और वो गुस्से से देखती है, कितनी बार कहो मा, पहले जग जाने पे भी सबक मिलेगा, इस तरह वो धंकाती है, ठिक उसी दौरान मेगमाला की सासुमा शामभवी वहाँ पे आ जाती है, मेरी पोती है, तो लड़की नहीं है क्या, ये कहकर मेगमाला हसती है, अनामिका और शामभवी उसे गुस्से से देखने लगती है, हमने इसे बच्पन से ही मा लक्षमी के तरह पाल पोस के रखा है, ससुराल में भी, जहां इसे मा लक्षमी के तरह रखा जाएगा, वही पे हम बिहा देंगे, फिर तो बेटी की शादी देखने का मेरी किस्मती नहीं होगी, ऐसा कहकर पूजा की घंटी लेकर मेगमाला वहाँ से चली जाती है, शामभ बैठे बैठे वो सपने देखने लगती है कि ससुराल में जाने के बाद भी वो रानी के तरह खुश है, उदर शार्दा प्रशादा रमेश तीनों तयार होके आके हॉल में बैठ जाते हैं, पंडित जी ने कहा था कि समय पे आ जाएंगे, पर अभी तक आये नहीं, समय पे लड़की देखना है, फैसला लेना है, बहुत काम है, नहीं तो जाना ही रोकना पड़ेगा, परेशार मात हो शार्दा, पंडित जी के बारे में तो तुम जानती हो, वो कही रहते तभी हरबडाते वे पंडित जी वहाँ पे आते हैं, शार्दा जी माफ कीजिएगा, थोड अभी चलते हैं, पंडित जी, पहले ही बता देती हूँ, मैं उसकी परिक्षा लूँगी, अगर वो लड़की परिक्षा में पास करती है, तभी वो इस घर की बहु बन पाएगी, और नहीं तो नहीं बनेगी, अरे शार्दा, मेरी माने तुमारी क्या परिक्षा लीती यहा आएगी, ऐसा कहकर वो तीनों घर से निकल जाते हैं, फिर अनामिका के घर पर पहुंसते हैं, शार्दा प्रशाद एक सोफे पर जाके बैठते हैं, अनामिका एक चेर पर बैठती है, उसके चेर के पीछे उसकी मा मेगमाला और दादी शांभवी खड़ी होती है, रमेश औ और अनामिका एक दूसरे को देखकर शर्मा जाते हैं, देखो बेटा, मैं तुमसे कुछ सवाल पूछूंगी सही जवाब देना, अगर तुम्हारे जवाब सही हुए तभी घर की बहु बनोगी, पूछी, मैं जवाब दूँगी, ससुराल में बहु कैसी होती है, आग्याक की धूमधाम से शादी करा दी जाती है, उसके बाद अनामिका अपने ससुराल में आ जाती है, एक दिन अनामिका नीन से उठके सीधा बेट पे बैट जाती है, सासुमा शार्दा हाथ में कॉफी लेकर वहीं पे खड़ी थी, बहुत अच्चा माजी, हर दिन जब मैं सुपह उठू, आप मुझे ऐसे ही कॉफी लाके दिया कीजिए, कहकर वो कॉफी पीने लगती है, और शार्दा वहाँ से चली जाती है, फिर थोड़ी देर के बाद बहुरानी आके डानिंग टेबल के पास बैठती है, शार्दा गरमा गरम नाश्ता बनाकर वहाँ पे ले आती है, अनामिका अच्छे से नाश्ता करती है, शार्दा उसी के बगल में खड़ी होकर हाथ पंखे से हवा कर रही होती है, थोड़ी देर के बाद अनामिका जाके सोफे पे बैठती है, ससुर जी प्रशाद टीवी आउन कर देते है, तब तक पती रमेश उसे अकबार ले आके दे इस तरह का बिस्तर पे लेटे-लेटे बहुती हसीन सपना देख रही थी अनामिका, वाउ, ससुराल में बहु की जिंदेगी शुरू हो गई, कितना अच्छा है, इस तरह सोचते वे वो आखे खोलती है, तभी सासुमा शार्दा हाथ में जारू लेकर वही पे खड़ी होकर अनामिका से गुस्से से कहती है, अनामिका, जल्दी से नीन से उठके जारू लगाओ, और रंगोली दो, अब चुकी कोई दूसरा चारा नहीं था, इसलिए अनामिका जारू उठाती है, और आंगन में जाके जारू लगाके, वहाँ पानी छिड़क के रंगोली डालती है, फिर वहाँ शार्दा आके, रंगोली डल गया न, अब जल्दी से किचन में जाओ, वहाँ पे बर्तन पड़े है, साफ करो, अब चुकी कोई और चारा नहीं था, इसलिए अनामिका जाके बर्तन धोने लगती है, तब तक शार्दा सबजी लेके वहाँ आ जाती है, बहु, वो जोर-जोर से रोई, और सासुमा आके उसकी पिटाई कर दी तो, ये सोचकर वो मनी मन बहुत दुखी हो जाती है, और मुझे नहीं हो पा रहा है, अब मैं खाना पकाने के बाद थोड़ा आराम करूंगी, ऐसा सोची रही थी, तब तक शार्दा जाके घर पोशने के लि ये चली जाती है, वहीं सासुमा शार्दा सोफे पे बैठी होती है, तभी किचन से कूकर की विसल सुनाई देती है, अनामिका कूकर का तीन विसल हो गया है, जल्दी-जल्दी साफ करके खाना ले आके डाइनिंग टेबल पे रखो, बाब बेटा आके नाश्ता करेंगे, इ अनामिका को भी बहुत भूख लगी थी, प्रशाद उसके चेहरे को देखकर कहने लगते हैं, तुम भी जाके ना क्या आओ बहू और फे नाश्ता कर लो, ये सुनकर अनामिका बहुत खुश हो जाती है, पर उस बीच में शार्दा घुस के कहने लगती है, पिता जी ने कहा इसलिए सुनके खुशी के मारे तुम दस इडली मत खा लेना, बस चारी इडली खाना है, इडली खाके जाके कपड़े दो लेना, उसके बाद बाजार जाके मेरे सारी का फॉल लगवा ले आना, ए भगवान, ससुराल में बहु का ऐसा आलत होता है क्या, मेरी दादी ने जो कहानी लेकर जल्द हाजिर होंगी, नमस्कार